नमस्कार हिंदी खबर में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपकी साथ किर्ते बिंदल और आजम चर्चा करेंगे किसान आंदोलन पर और बड़ी खबर सबसे पहले आपको बता देते हैं किसान नेता सर्वन सिंग पंधेर का बयान सामने आया है पुलिस के लाठी चार्ज में किसान जखमी हुए हैं सरकार से कोई नई मांग नहीं बोली है तमाम जो मांगे है वो पुरानी मांगे है पहले जो मांग पत्र दिया था वही हमारी मांगे है आंदोलन शांति पूर्ण ह किसान देश का नागरिक है किसानों को कोई भी नहीं हरा सकता है हम सरकार से टकराने नहीं आए है किसी राजनितिक डल से हमारा कोई लेना देना नहीं है लेकिन हमारी जो सीधी सी मांगे है वो सीधा सरकार से है और सरकार को इन मांगों पर गौर करना चाहिए तो बड़ी खबर आपको बता दे हम सरकार से टक्रान ही नहीं आए हैं जो शंभू बाढ़ रहा है यहां पर हवारी ओरते तो पीसफुली सारा कारेकरम चल रहा है हम आए हैं हम सरकार से मांग करते हैं भी हमें दिल जाने देजिए पिसफुली ढंक से अपना परदाशन करने देजिए अगर अपने मांग पर तो कोई बातचीत नहीं हो रही है अभी पर सरकार की ओर से जैसे अभी हमने 161 कंपणियां लगी हैं अर्दसैनिक फोर्स से की तो जो अर्दसैनिक फोर्स हैं वो लगाएं तो हम इस देश के किसान में दूर है कोई कोई इस तरह के लोग थोड़े ना इस तरह का बल प्रयोग हमारे उपर किया जैं मैं आपको पता जो आम सधार लोगों पर नहीं किये जाते तो यह इतना बल परयोग कर रहे हैं तो यह मुझे नहीं लगता पी यह उचित होगा इस लोगता अंत्रिक कांट्री में हम यहां जो अपने जवान हैं उनसे लड़ने भिड़ने के लिए नहीं आये हुए हम अपनी बात के लिए आये हैं भी हमें MSP खरीद की ग्रेंटी का कानून बनाएए इसी के साथ C2 प्लस 50% जो का फारवूला लगा कर डॉक्टर स्वामी नाथन कमेशन की रिपोर्ट के रमसार फसलों के दाम दीजिए किसान और खेत मजदूर का करज खतम कीजिए तो मुझे लगता है कि इंदर स और किसानों से वारता करें और जो पिछले 75 सालों से ये बड़ी मांग रही है हमारी उनको मानना चाहिए इस बीच ख्रिश्मंत्री अरजुन मुंड़ का भी बयान सामने आया है समधान करास्ता निकाला जा रहा है बाचीत से ही समधान निकलेगा किसान बाचीत करे जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं लेंगे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं बाचीत से ही समधान निकलेगा किसानों को थोड़ा सा धहरे रखना होगा बातचीत से समधान निकलेगा जल्दबाजी में कोई फैसला लेने वाले नहीं है और अगर जल्दबाजी में फैसला नहीं लेना है तो जाइड से बात है किसानों को थोड़ा और इंतज़ार करने के लिए कहा गया है किसान संगठनों को यह बात समझना बहुत जरूरी है कि जो कानून की बात की जा रही है वो कानून के बारे में इस तरीके से कोई निर्णाय नहीं लिया जा सकता है जिससे कि बाद के दिनों में सब के लिए बगैर सोची समची इस्तिती के बारे में लोग आलोच ना करें वल्कि हमें ये कोशिष करना चाहिए कि हम इसके सारे पख्चों का ध्यान रखे और उस पर चर्चाई आम जन जीवन को बाधीत ना करें आम जन जीवन किसी तरह से परेशान नहों एक सामाने लोगों के लिए कठिनाई पैदा करना मैं समझता हूं कि इससे समस्या का समाधान के बजाए समस्या और अधिक उलस्ती है किसान संगठनों को यह बात समझना बहुत जरूरी है कि तो देखे रगतार प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है और इसी के साथ साथ कुछ तस्विरे भी अभी हम आपको हाल ही की दिखा देते हैं जो हापर नौईडा में दिल्ली में जान की स्थिती है वहीं अगर हम बात करें हरियाना की कुछ हिलाकों की जो लोग चंडिगर जाना चाहते हैं पर चंडिगर से जो लोग दिल्ली की तरफ आना चाहते हैं वो लोग आसानी से नहीं आ पा रहे हैं बहुत घूम फिरकन के उनके लिए जो रास्ता निकाला गया है वही पर से लोग आप आ रहे हैं इस बीच लोग परिशान हो रहे हैं सिदे तोर पर सवाल पूछ रहे हैं किसान दोलन की बीच में आकिर कार जनता क्यों किसे तो किसानों का प्रदर्शन लगतार जारी है और जनता कही न कही इस बीच पिस रही है हर्याना में धारा एकसचवालिस लागू है और इसी के साथ साथ दिल्ली में भी धारा एकसचवालिस लागू है वहिए आपको बता दे किसानों के ओर से कहा गया है कि हम शांति पूण तरीके से प्रदर्शन करना चाहते हैं लेकिन पुलीस के ओर से हम पर पाइरिंग की जा रही है रबड की गोलियां दागी जा रही है आंसुगेस के गोले छोड़े जा रही हैं और हम सिर्फ आराम से ये मांग करते हैं कि हमें दिल्ली की तरफ जाने दिया जाए कुछ तस्विरे आ रहे हैं वो हम आपको पहले दिखा देते हैं प्रदर्श्रन कारियों की जो कोशिश है वो ये है कि वो आगे की और बढ़े और इसी के साथ साथ दिल्ली कूच करें लेकिन इस बीच आपको बता दे कि लगातार कोशिश ये की जा रही है कि किसानों को आगे बढ़ने न दिया जाए पंजाब और हर्याना के किसान अपनी मांगों को ले करके दिल्ली कूठ की तैयारी कर रहे हैं और किसानों के दिल्ली चलो मार्च को पंजाब और हर्याना के शंबू बोर्डर पर रोक लिया गया है किसानों को रोकने और उन्हें तीतर बीतर करने के लिए मंगलवार को पुलिस की और से आसुगेस की गोले दागे गए सिंगु बॉर्डर, टिक्रे बॉर्डर और गाजिपूर बॉर्डर पर भारी संक्या में पुलिस बलतैनात किया गया है इन सिमाओं पर सिमिट और लोही की बैरिकेटिंग भी की गई है तो बता दे किसानों को रोखने के लिए कटीले तार और कंटेनर भी रखे गए हैं किसानों ने मंगलवार श्राम को फिर से कहा कि वो सुभा फिर दिल्ली में घुसने की कोशिश करेंगे और वही किसानों पर पुलिस की कारवाई को लेकर के विपक्षी दलों ने सरकार पर निश्याना साधा है और शम्भू बॉर्डर पर प्रदर्शन कारी किसानों ने बैरिकेटिंग तोडने के प्रयास कि और हर्याना पोलिस के जवानों पर पत्राव भी किया गया है सी वीडियोस भी निकल करके आ रही है हर्याना पोलिस के एक प्रवक्ता हैं उन्होंने कहा कि प्रदर्शन की आड में उपद्रफ फैलाने के अनुमती नहीं दी जाएगी अगर किसान दिल्ली जाना चाहते हैं तो बस यह ट्रेन से जाएं या फिर पैदल जाएं हम ट्रेक्टरों को दिल्ली नहीं जाने देंगे आपको बताएं कि किसानों को दिल्ली में आने से रोकने के लिए हर्याना पुलिस ने बहादुर गड़ में भी किले बंदी कर दी है बड़ी संख्या में पैरा मिलिटरी पोर्स, ITBP, हर्याना पुलिस को तैनात किया गया है जिए हर्या और चल्या हम कोशिश करेंगे कि हम चर्चा करें तमाम महमान हमारसाथ बने हुए उन सभी का परिचे में करवा देती हूँ विनूछ सेहरावद हमारे साथ अध्यक्ष किसानमोर्चा से दिली प्रदेश से बने हुए हैं विनुछ सेहरावद जी आपका बहुत बहुत स्वागत है इस चरचा में उमष्यंकर पांठे हमारज सथ प्रवक्ता कॉंग्रेस पाटिज से बने हुए हैं मास्टर शोराज सिंग भाटी जी आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है इस चर्चा में शुर्वात मास्टर शोराज सिंग भाटी जी मैं आप भी के साथ करना चाह रही हूँ अगर किसान ये जो प्रदर्श्रन है वो शांती पून तरीके से करना चाहते है कि जो पुलिस इतने आराम से इंतजार कर रही थी आप सभी का आगे बढ़ने का वो पहले आराम से खड़ी थी और फिर उसके बाद जब धक्का मुक्की करके आगे बढ़ा जाता है फिर आसुगेस के गोले छोड़े जाते हैं और रबड की गोलिया भी बरसाई जाती है तो यह प्रदर्शन शांति पून थारीके से तो नहीं हो रहा है यह दन्यवाद सबसे पहले तो मैं बाहर किसान व्योग सकती कि तरब से सब देशवासियों को बसंपंच में की सुर्कामना बेट करता हूं और मैं आपके चैनल के माध्यम से अपील करता हूं कि मानने प्रदान का मत्री मोड ऐक विजय के लिए हम दोक सवाम है कि मैं देश का किसान कभी भी आजीवन दिल्ली प्रदर्शन करने के लिए देश की किसान पर रोक है को कभी दिल्ली सांथिपूर ढंशें भी नी आ सकता क्योंकि दो साल पहले बाजपा का एक किसान शंग था और लाखों की संख्या में आराम से रामनीला मैदान में घुज गया अपना पंदर्शन करके गया इसान सांती पूरवक आ रहा था लेकिन इन्हों ने कैसी वेरिकेटिंग कर दी यह वेरिकेटिंग की आवस्ता थी पाकिस्तान के बॉर्डर पर चाइना बॉर्डर पर वहां इतनी मजबूत बॉर्डर पर पाकिस्तान के बॉर्डर पर तो मजबूत बैरिकेटिंग करते नहीं है किसानों को एक ऐसे लगा दिया है जैसे हिंदुस्तान पाकिस्तान का युद्धुरा हो कि मैं आपके चाहिए से स्वास पर किसान करने में क्या भाने में सब्सका को ठोग सोबीक्षा उनके लिए कम समिदुस्तान के दिय्क पर चाहिए हूपाण दफ़क्सा दल कह scrambled थनकत है कब मुद्धन जान बैक युवाबवाज की उससन कहा है कि आपने परवार के लिए सब्सक्राइब नहीं है कहीं पूरे हिंदुस्तार में जो पांतों परवार के लिए कि आपकी बात को समझ चुकिए मास्टर शुरात सिंग जी लेकिन आपकी आवास थोड़ी से इंट्रप्टेड आ रही है और हम आपको सही से सुन नहीं पारें मैं अपने टेक्निकल टीम को कहूंगी उसे थोड़ा दुरुस्त करें लेकिन मैं आपकी बात को समझ गई जाकर की शांती पूर्ण तरीके से प्रदर्शुन करना चाहते तो इसमें दिकत क्या है क्यों आखिर कार केंद्र सरकारु ने रोक रही है कि देखे कोई दिकत नहीं और नहीं किसी को हम रोक रहे सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के दौरा सभी को नमस्कार करता हूं लेकिन क्या है सांती पूर्ण डंग से जो अपनी बात रखी जाएं सरकार इन से बात चीद भी कर रही है मैं किसान का बेटा हूं आज भी हम खे सब्सक्राइब में तो किसानों की बात करते हैं लेकिन डिली के किसानों कोंगि कुद्ध वाले सभी सब्सक्राइब मैं संबस में किसान परिवास से स्मुन ह्ता हूं जो केंदर सरकार ने किसान समवान ने दी शुरू की आप पहले देखेंगे जब से मोदी सरकार से पहले कितने किसान आते मत्ता कर रहे थे लेकिन आज सुनने के नहीं मिल रही बार्टे जंता पार्टी मोदी सरकार हमेशा किसानों के साथ खड़ी है और खड़ी रहेगी और क पहला आंदोलन हुआ तो उसके बाद जब तमाम किसान वापिस चले गए तो उसके बाद वो गैप जरूर में लाके इंद्रुसरकार को फिर उस दौरान क्या हुआ जब कमैटी बनाएगी कई जो हमारे समान करता हूँ उनको बुलाएगा वो गए निवा और अब देखें कई दोर की बात हो चुकी हमारे कैमिल्टन मंत्री जो हो आवा बैटे हैं और जो जाइव बात मानी जाएगी क्यों नहीं मानी जाएगी और जो किसानों के लिए किसान इंडोस्तान किर्शी देश पर दान है तो किसानों के बात हमेशा करते रहे हैं और आगेंशन करते रहे हैं किर्थी जी देश का अन्यदाता अगर संगर्ज को मजबूर है और सड़क पर उतर कर योगी और मोदी और खटर सरकार की गोली लाथी डिंडे खाने को मजबूर है तो क्या एक राजनेतिक पार्टी के नाते एक विपक्ष के नाते कॉंग्रेस पार्टी का या धर्म नहीं ब अब किसान है उसको खटर की सरकार ने खटर की पुलिस ने जिस तरीके से मार पीट कर घायल किया क्या उसे बात करना रहुल गांदी जी का संबेदना प्रदर्सित करना क्या ये गलत है और लोगतंत्र में क्या सांधी पूर्ण तरीके से प्रदर्सित करने पर रोक लग गई ह क्या हिंदुस्तान में लोगतंत्र समाप्त हो गया है क्या आप यहां पर मुदी जी और अमिर साहजी की ताना साही चल रही है कि किसान अपनी मांग भी नहीं कर सकते हैं और कौन से किसान ठगे हुए किसान जिन्हों ने पिछली बार करीब देड़ साल तक दिल्ली में प्रद भी बैठके हुई इस जान्दोलन से राजनितिक लाब लेने की कोशिश करें वह इसलिए कि अब यह वादा किया गया कॉंग्रेस पार्टी के और से कि अगर हम सब्ता में आते हैं तो किसानों की तमाम मांगों को मान लिया जाएगा हाँ बिल्कुल हम MSP की गैरेंटी देंगे हम किसानों की मांगे मानेंगे लखीम पूर खीरी कांड के दोसियों को उनकी परणिती तक पहुचाएंगे किसानों की जायज मांगे हैं उसको सबसे पहले ही लागू कर देंगे यह कॉंग्रेस पार्टी इस बात का संकल्पित है संकल्प लेती है दूसरी महतुपूर बात मैं कहना चाह रहा हूं एक बात परचारित की जा रही है किरती जी कहा जा रहा है कि किसान के आंदोलन के कायन आम जंता परेसान हो रहे हैं यह बैरिकेट कौन लगा रहा है यह बड़े-बड़े कील और तलवार भाले सडकों पर लगा कर किसानों को संधिपूर अंदोलन से कौन रोक रहा है यह बारती जंता पार्टी की सरकारों की साजी से किसानों को बदनाम करने की पिछली बार भी इन्होंने खालिस्तानी पाकिस्तानी और ना जाने क्या का आप किसानों को संधिपूर तरीके से जाने दीजिए उन माफ़ी के साथ आपको रोक रही हूं, मैं एक चीज़ जरूर दुरुस्त यहां पर करना चाहूंगे और ये मैसेज मेरे मास्टर शुराज सिंग भाटी जी तक भी पहुचना चाहिए, वो ये कि हर्याना पुलिस के और से कहा गया है कि हमने किसानों को दिल्ली जाने से नहीं कि रोका है, बस शर्ते वो बस से जा सकते हैं, ट्रेन से जा सकते हैं, पैदल जा सकते हैं, लेकिन ट्रेक्टर को नहीं लेकर के जा सकते हैं, ये मसला है कि डेली और नॉइडा में किस तरह से जाम लगता हैं, ये आप तमाम तरीके अच्छे तरीके से जानते हैं, तो किसान किर्थी जी करनाल में और कल हमारी करनाल की कई बेदान सभाओं में मीटिंग थी और मैं वहां जा रहा था जिस तरीके से बैरिकेट करके तमाम पूलिस बिल्कुल ऐसे लग रहा है आतंकुवादी आ रहे हैं यह कौन कर रहा है आप कहा है ट्रेन से हम जाने देंगे यह क्या बहुत पर जाने पर इनके खाने पीने की बीवसता वो मुदी सरकार करने वाली है इस बात की गरिणडी ले ले तरह को चिखा करें झैंकि बहुत SPEAK आप प्रदर्शन करिए तो मुझे नहीं लगता कि कोई किसान ट्रेक्टर से वहाँ पे जाना चाहेगा मैं एक बार अपने अगले गेस्ट का भी रुक कर लेते हैं फिर मैं आप सभी के बीच में चर्चा उपेन कर दूँगे रोहित अगरवाल जी आरेलडी तो किसानों की पार्टी मानी जाती है जाटों की पार्टी मानी जाती है इस किसान आंदोलन को आरेलडी किस नजर से देख रही है क्योंकि ये प्रेशन में इस लिहाद से पूछ रही हूं कि एंडिये के साथ आपकी जो चर्चा हो रही है पूरी तरीके से सरकार से कहना चाहता है कि किसानों के उपर किसी भी तरीके का बल प्रियोग ना किया जाए और किसानों की बात वारता लाप की जाए राश्ट्रिय लोगदल एक बार ऑफिशली एंडिये का पार्ड बन जाएगा हम आश्वस्त करते हैं अपने किसान भाईयों को MSP की गारेंटी कानून के लिए हम सं सरकार से बनवाएंगे किसानों के हित्मे बनवाएंगे ये इसके लिए राश्ट्रिय लोगदल पूरी तरीके से संकल्पित है किसानों के जितने भी बुद्धे हैं वो हमें भली भांती तरीके से पता हैं हम किसानों लेकिन जिस तरीके से किसान आगे बढ़ रहे हैं क्या आप मानते हैं कि वो तरीका ठीक है? आप से मैं अपील करना चाहता हूँ, आप कृपया करके इस चीज को देखें कि अगर आपके आंदोलन के अंदर कोई भी राजनितिक वेक्ति आके वहां पर राजनितिक रोटियां सिखने की कोशिश कर रहा है, उसको बाहर करिये, किसानों की मांग के लिए राश्ट्रे आप सिंग जी, ये मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ एक प्रशन पूछ रही हूँ, कल एक वीडियो सर्कुलेट किया गया, जिसमें हम देख रहे थे कि फ्लाइओवर पर जिस तरह से फ्लाइओवर को शील्ड करने के लिए बड़ी-बड़ी लोहे की टीन्स लगाई जाती के ताकि कोई लोग दूसरी साइट ना गिर जाए, वहाँ पर बड़ी संक्या में जो किसान आंदोलन में युवक शामिल है, उन्होंने उस टीन को उखाड फैकने की कोशिश की, जब ये प्रदर्शन शांतिपून तरीके से हो रहा है, तो फिर ये तस्वीर क्या नहीं आंदिवादी तरीके से आंतोलन करें, लेकिन उगरता जो ही वो प्रसासिन की तरफ से होई, ट्रोंग से उन पर आसुगेस के गोले चोड़े गए, रबड की गूलिया चलाई गई, पानी की फ़ारे चोड़ी गई, इस तरीका से जैसे तो पाकिस्तान की सीना चड़का रह ट्रेक्टरों के साथ जंजीरे बांध करके, सिमेंटेड बारिकेड के साथ अटाच करके उन बारिकेड को हटाने की कोशिश नहीं कहीं गई और फिर उसके बाद मजबूरन बोचार करनी पड़ी पानी की? अगर आपको रहने की नौबत ना आई और सारी मांगे मान ली गई तो ये जो इतनी छे महीने का राशन लेकर के आया जा रहा है फिर वो आप उसे वापिस लेकर के जाएंगे? अगर नहीं तो ये कह रहा हूँ कि वारता की जरूत नहीं है, आंगलों की जरूत नहीं है, मानिया ग्रह मंत्री या प्रदार मंत्री जैसे तीर कानून के लिए घोश्टा कीती चैनल पर आगे घोश्टा करनें, क्या आपके आवारा पस्तों के लिए किसी सुर्चा दल का करेंगे, किसानाइब करेंगे, MSP कानून बनाएंगे, अच्छे ठीक है, क्योंकि मेरे पास एक वक्त की कमी है, बहुत मादवपून सवाल में आप ही से पूछना चाहती हूँ, लास्ट अपडेट क्या है आपकी सरकार के साथ बाच्शीत की? मैं बाच्शीत की ढ़ सीमीय, जो हमारी छोटी-छोटी महाँ में, किसी की राजमार्दी थोड़ी मांग रहे हैं, हमने तो सरकार को अपना कीननी पोड़ दे करके सब्का सर शार्कार काई वे हैं। सारी माम उनकी समझ मागी है, उनकी घोर्षा करत है। सारी कास की बाते हैं, और जितने किसानों के समझी दोर्षा करते हैं, अब आगे क्या रूप लेगा ये देखना होगा। सारी कास